कड़ाके की सर्दी की शुरुआत हो चुकी है। सुबह और शाम के समय चुभन भरी सर्दी का एहसास होने लगा है। वैसे तो इस मौसम में ठंड लगना आम बात है, लेकिन बहुत से लोगों को कुछ ज़्यादा ही ठंड लगती है और ऐसे में ठंड की वजह से तबीयत बिगड़ना उनके लिए एक कॉमन बात हो गई है। ऐसे व्यक्तियों के लिए आज हम एक ऐसे पौधे के बारे में बताने वाले हैं जिसके सेवन से ठंड के दिनों में भी गर्मी का एहसास होने लगता है। इस पौधे का नाम बलराज है। आयुर्वेद में इस पौधे के जड़ का विशेष महत्व बताया गया है। धन्वंतरी क्षमा प्राकृतिक वन औषधि योगांजलि आरोग्य केंद्र रीवा से जुड़े वैद्य एल एम मिश्रा बताते हैं कि बलराज के पौधे के जड़ को पीस कर विशेष औषधि तैयार की जाती है। यदि कोई व्यक्ति एक चुटकी भी इस औषधि को ले लेता है तो उसे दो घंटों के लिए ठंड से राहत मिल जाती है। वैद्य एल एम मिश्रा बताते हैं कि बलराज की तासीर बेहद गर्म होती है, इसलिए सर्दी जुकाम होने पर एक चुटकी बलराज खाना चाहिए और इसका काढ़ा भी तैयार किया जा सकता है। इसका काढ़ा पीने के भी कई फायदे हैं। यदि कोई व्यक्ति ठंड के दिनों में एक चुटकी बलराज का सेवन रोजाना करता है तो उसे ठंड नहीं लग सकती है। इसे खाने से शरीर पर गर्माहट का एहसास होता है। इसका सेवन करने के बाद ठंड में भी व्यक्ति गर्म कपड़ों के बिना रह सकता है। हालांकि इसका सेवन ज्यादा मात्रा में नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी तासीर बेहद गर्म होती है। उत्तर भारत के साथ साथ Madhya Pradesh में भी अब ठंड का असर दिखाई देने लगा है। रीवा सहित प्रदेश के कई जिलों में सुबह शाम के साथ साथ दिन में भी कड़ाके की ठंड पड़ने लगी है। ऐसे में ठंड से बचने के लिए रहन सहन के साथ साथ खान पान भी विशेष ध्यान देने लायक है, जिससे खुद को चुस्त दुरुस्त रखा जा सके और ठंड से भी बचा जा सके। इसलिए बलराज का सहारा भी लिया जा सकता है। बलराज ठंड से बचाने के लिए बेहद कारगर है। रीवा के क्योंटी और सिरमौर के जंगलों में यह पौधा आसानी से मिल जाता है।
बलराज सामान्यतः हर स्थानों में, Madhya Pradesh में हर स्थानों में पाया जाता है। बलराज ताकत मतलब एनर्जी प्रदान करने के साथ साथ बलराज ठंडी के दिनों में यदि एक चुटकी लिया जाए तो उसको ठंड का बिल्कुल आभास नहीं। बलराज खाने से सर्दी, जुकाम, बुखार इसमें भी उपयोगी है। इनसे सबसे छुटकारा मिलता है और बलराज कम से कम मात्रा में खाना चाहिए। गरिष्ठ भी है, पेट को जो है मतलब गर्म होने के साथ साथ गरिष्ठ है, भूख कम लगेगी बलराज खाने के बाद। ये मनुष्य शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है ताकि ठंडी से, सर्द, गर्म बुखार से बचा जा सके। औषधि में सबसे गर्म उसमें बलराज है।